गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम चैप्टर 11 पढ़ेंगे जिसका नाम है एरियाज ऑफ प्लेन फिगर्स। सबसे पहले हम समझेंगे एरिया होता क्या है। What is area. Area की एक छोटी सी डेफिनेशन है। Area is the region space of any two dimensional shape, यानी किसी भी टू डायमेंशनल शेप के बीच की जो जगह होती है उसे एरिया कहते हैं। कोई भी टू डी शेप का जो बीच में उनके जो एरिया आता है, जो जगह आती है, जो रीजन आता है, उसे हम एरिया कहते हैं। एरिया को कुछ एग्जांपल से समझते हैं। जैसे एक स्क्वायर, स्क्वायर में जो मैंने पिंक से इसकी बाउंड्री बनाई है उस बाउंड्री को पेरीमीटर कहते हैं। जो पिंक वाला है वो उसका पेरीमीटर है, और जो इसके अंदर रेड वाला एरिया है वो एरिया है। जो रेड वाली जगह है, जो रीजन है, जो इसका स्पेस है बीच में, वो क्या हो गया इसका एरिया। ऐसे ही रेक्टेंगल, रेक्टेंगल में जो पिंक वाला है वो उसका पेरीमीटर है, और जो रेड वाला है वो उसका एरिया है। सर्किल का भी देखो, सर्किल का जो पेरीमीटर होता है उसको हम सरकमफ्रेंस कहते हैं, और जो इसके बीच में स्पेस है, सर्किल के बाउंड्री के बीच में जो भी स्पेस है वो क्या है इसका एरिया है। रेड वाला पार्ट इसका एरिया है। ट्रायंगल, ट्रायंगल में भी पिंक वाला जो पार्ट है उसकी बाउंड्री है, बाउंड्री को पेरीमीटर कहते हैं, और जो इसके अंदर रेड वाला पार्ट है वो इसका एरिया है। अब एकदम किसी सिंपल तरीके से छोटे बच्चों को जैसे समझाते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास में जब कभी उनके एरिया से रिलेटेड कोई बात आती है तो उनको समझाने का एक तरीका होता है, तो उस वाले तरीके से अगर समझें हम, simple and easy way to understand area. एक मैंने बॉक्स बनाया, उस बॉक्स में मैंने छोटे छोटे बॉक्स और बना दिए हैं, ठीक है। एक साइड इस बॉक्स में सिक्स बॉक्सेज हैं और एक साइड इसमें फाइव बॉक्सेज हैं। टोटल मिला के इसमें जितने बॉक्स हैं, टोटल बॉक्सेज, टोटल बॉक्सेज, और आप इस बॉक्स की जगह आप इसको स्क्वायर समझ सकते हैं, क्योंकि बीच में जो मैंने ये बनाया है ये एक स्क्वायर है, ठीक है। और ऐसे करके इसमें कितने स्क्वायर हैं छोटे छोटे ये काउंट करने हैं। तो छोटे बच्चों की बुक में, मैथ्स की बुक में ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि उनको काउंट करके बताने कितने बॉक्स हैं। यही एरिया समझाना उसको स्टार्ट हो जाता है। तो जितने इसमें बॉक्स हैं उतना ही एरिया है, ठीक है। एक साइड सिक्स है और एक साइड फाइव है, तो एरिया निकालने के लिए मैंने एक फॉर्मूला बनाया, क्या है, number of square in the shape. कितने स्क्वायर्स हैं इसमें, जितने इसमें स्क्वायर हैं उतना ही इसका एरिया है। और ये एक रेक्टेंगल शेप है, each square can be of any side, किसी भी साइज का स्क्वायर हो सकता है। यहाँ मैंने क्वेश्चन में सेंटीमीटर यूज़ किया है, क्या तो वो सेंटीमीटर हो सकता है, मीटर होता है, किलोमीटर भी हो सकता है, मिलीमीटर भी हो सकता है। इनमें से किसी भी लेंथ का एक साइड हो सकती है और वो एक बॉक्स जो है वो स्क्वायर होता है। ऐसे ही टोटल कितने स्क्वायर उस शेप में आते हैं उसे हम एरिया कहते हैं। एरिया ऑफ द शेप, यहाँ जो भी शेप है उसका नाम रेक्टेंगल है। ये रेक्टेंगल जो है तो रेक्टेंगल का एरिया क्या हो जाएगा, एक साइड के बॉक्स देखो, अगर हम इनको एक एक करके काउंट करेंगे तो थर्टी बॉक्स आते हैं। और इससे बचने के लिए मल्टीप्लिकेशन हम यूज़ करें, एक साइड सिक्स है, एक साइड फाइव है, सिक्स मल्टीप्लाई फाइव दोनों को अगर मल्टीप्लाई कर दें तो थर्टी इसमें बॉक्स होते हैं।
तो area of rectangle is equal to क्या हो जाएगा, L into B, length multiply by breadth, ये जो क्या हो जाएगा थर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। इसलिए एरिया का फॉर्मूला क्या बन गया रेक्टेंगल का, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। सेम ऐसे ही स्क्वायर जो होता है उसकी दोनों साइड सेम होती है, जो उसकी लेंथ है वो भी साइड है, जो उसका ब्रेड्थ है वो भी उसकी साइड है, इसलिए जो एल और जो बी है दोनों उसकी साइड है, इसलिए वहाँ साइड मल्टीप्लाई बाय साइड हो जाता है, यानी साइड स्क्वायर हो जाता है। साइड स्क्वायर इसका हो जाएगा एरिया ऑफ स्क्वायर। यानी अगर आप एक एक स्क्वायर काउंट करेंगे तो आपको टाइम लगेगा, इसलिए हमने मैथमेटिकली इसको मल्टीप्लाई करके छोटा और इजी बना दिया। यानी अगर लेंथ में जितने बॉक्स हैं और ब्रेड्थ में जितने बॉक्स हैं दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो रेक्टेंगल का एरिया आ जाएगा। और अगर एक स्क्वायर शेप है तो जितनी एक साइड में है उसके बॉक्स और दूसरी साइड में जितने बॉक्स हैं उन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो एरिया ऑफ स्क्वायर आ जाएगा। यानी सारे स्क्वायर्स को काउंट करने का ईजी तरीका है। अब हम समझेंगे हमारे चैप्टर से related. Now let's understand area of triangle. जो ट्रायंगल है वो सच में एक स्पेशल शेप होती है और उससे रिलेटेड चैप्टर भी बनते हैं, ठीक है। तो उनमें से ये जो चैप्टर है हमें ट्रायंगल के एरिया से रिलेटेड पढ़ना है। Area of right angle triangle सबसे ईजी और सबसे सिंपल बेसिक ट्रायंगल होता है। ये राइट एंगल ट्रायंगल कैसा होता है, जिसमें एक राइट एंगल बनता है, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल में जहाँ ये जो मैंने रेड वाला पार्ट बनाया है ये इसका बेस होता है, जहाँ पे ट्रायंगल खड़ा होता है, ठीक है, जिस पे ट्रायंगल का बेस होता है। और जो उसकी 90 डिग्री वाली जो लाइन होती है जो ऊपर जाती है ये इसकी हाइट होती है। तो ट्रायंगल का एरिया क्या हो जाएगा, अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो half into base into height, ये बी यहाँ बेस है, एच यहाँ हाइट है। तो एरिया का formula half into base into height, जो वैल्यूज़ हैं यहाँ मैंने बेस को फोर सेंटीमीटर और हाइट को सिक्स सेंटीमीटर वैल्यू दी है, तो फॉर्मूले में वैल्यू लगाते हैं half into base into height, half into six four जो ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का हाफ क्या हो जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी area of right angle triangle का फॉर्मूला क्या होता है, half into base into height, और इसको एक एग्जांपल से भी हमने करके देखा है अभी। नेक्स्ट हम देखते हैं एक अलग ट्रायंगल जिसकी तीन साइड हमें गिवन होती हैं, ठीक है। Area of triangle whose all three sides are given, जिसकी तीनों साइड हमें दी हुई हैं कि कितने सेंटीमीटर की कौन सी साइड है, उस कंडीशन में हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। Half into base into height वाला फॉर्मूला सिर्फ तभी यूज़ होता है जब हमें क्वेश्चन में 90 डिग्री का एंगल दिया हो और हाइट और बेस दिया हो, ठीक है। 90 डिग्री के एंगल वाले के ट्रायंगल को ही हम half into base into height वाले फॉर्मूले से करेंगे। लेकिन अगर ट्रायंगल की हमें तीन साइड गिवन है, जैसे एक ट्रायंगल बनाते हैं जैसे जिसमें एक साइड है टेन सेंटीमीटर, एक है सिक्स सेंटीमीटर और एक है एट सेंटीमीटर, तो जो फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे उस फॉर्मूले का नाम है हीरोन्स फॉर्मूला, ठीक है। ये हीरोन्स फॉर्मूला क्या कैसे काम करता है, सबसे पहले आपको जो ट्रायंगल दिया है उसका सेमी पैरामीटर निकालना पड़ेगा। सेमी का मतलब हाफ होता है, यानी पैरामीटर का आपको हाफ करना है। अब पैरामीटर हमने पीछे देखा था ट्रायंगल में, ट्रायंगल का पैरामीटर कौन सा होता है, ट्रायंगल के पैरामीटर के लिए जो पिंक वाली लाइन थी, ये ये वाली जो पिंक वाली लाइन थी, इन तीनों को ऐड करेंगे तो पैरामीटर आ जाएगा इसका। यानी हम ट्रायंगल में इसका पैरामीटर निकालें ये रहा A plus B plus C, ये इसका पेरीमीटर, और हाफ का मतलब उसको डिवाइडेड बाय टू कर देंगे तो पेरीमीटर का हाफ हो जाएगा। जो वैल्यू यहाँ से आएगी उसको हम एस नाम देंगे, semi perimeter, S for semi perimeter. और यहाँ मैंने एक एग्जांपल भी साथ में दे दिया है, ten centimetre, six centimetre and eight centimetre A B C. इनको वैल्यूज़ में पुट किया तो six plus ten plus eight divided by two, six plus eight fourteen, fourteen plus ten twenty four, twenty four divided by two, ये इसका सेमी पेरीमीटर आ गया ट्वेल्व सेंटीमीटर। लेकिन सेमी पेरीमीटर के बाद आपको एक फॉर्मूला यूज़ करना है जिसको हीरोन्स फॉर्मूला कहते हैं। ये हीरोन्स फॉर्मूला है, हीरोन्स फॉर्मूला। हीरोन्स फॉर्मूला में क्या होता है, आपको सारी वैल्यूज़ को अंडर रूट करना है और एस को मल्टीप्लाई करना है एस माइनस ए, मल्टीप्लाई करना है एस माइनस बी, मल्टीप्लाई करना है एस माइनस सी। अब मैं जो ऊपर वैल्यूज़ ली थी उसमें एग्जाम्पल के फॉर्म में क्वेश्चन को समझते भी हैं। सबसे पहले एस की वैल्यू लिखते हैं ट्वेल्व, फिर ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व माइनस ए जो सिक्स था, फिर ट्वेल्व को ट्वेल्व में से माइनस कराएंगे बी और ट्वेल्व में से माइनस कराएंगे सी, और इन सबका मल्टीप्लाई करवा देंगे। तो लास्ट में जो वैल्यूज़ आई twelve, twelve minus six six, twelve minus eight four and twelve minus ten two, इन सबका अंडर रूट। फिर इन सबकी वैल्यूज़ को सॉल्व करने के बाद आंसर आया फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, यानी twelve multiply by six multiply by four multiply by two is equal to five hundred seventy six. और फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स का अंडर रूट होता है, अंडर रूट होता है ट्वेंटी फोर, यानी इसका जो आंसर आया area of triangle twenty four centimetre square. <clears throat> यहाँ मैंने एक दूसरा तरीका भी यूज़ किया है, आप इसको एक दूसरे वे में भी कर सकते थे। अगर आपको ये अंडर रूट नहीं आते तो आप कैसे करते। ये जो ट्वेल्व है, मैंने इस ट्वेल्व का फैक्टराइजेशन कर दिया, two multiply by two multiply by three, six का कर दिया two multiply by three, four का कर दिया टू मल्टीप्लाई बाय टू, और टू का तो टू मल्टीप्लाई वन टू ही रहेगा। ये जो सारे फैक्टराइजेशन है इन सबको मैंने नीचे लिखा। ट्वेल्व को कैसे लिख सकता हूँ मैं, two multiply by two multiply by three, फिर मैं सिक्स को लिख सकता हूँ टू मल्टीप्लाई बाय थ्री, फोर को लिख सकता हूँ टू मल्टीप्लाई बाय टू और लास्ट में टू। अब आपको यहाँ क्या करना है, ये सारी वैल्यूज़ अंडर रूट में थी, जिन दो नंबर्स का पेयर बन जाता है उन नंबर्स को मैं अंडर रूट के आउट ले आता हूँ। ये दो नंबर का पेयर बन गया तो टू आउट आ गया, ये थ्री और ये वाला थ्री, इन दिन, इन दोनों का भी पेयर बन गया तो मैं थ्री को भी आउट ले आया। फिर ये वाला टू और ये वाला टू, इन दोनों का भी पेयर बन रहा है, इसको भी आउट ले आया, और टू मल्टीप्लाई बाय टू ये भी आउट आ गया। यानी सारी की सारी वैल्यूज़ अंडर रूट के बाहर आ चुकी हैं, अंडर रूट में कुछ नहीं बचा, तो अंडर रूट को मैंने रिमूव कर दिया। अब इन वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करेंगे टू थ्री टू टू, तो इसका आंसर आएगा ट्वेंटी फोर, जो कि अगर फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स का अंडर रूट करते तो भी यही आंसर आता, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम एक नेक्स्ट ट्रायंगल पे एरिया का फॉर्मूला देखते हैं, isosceles triangle. Area of an isosceles triangle. Isosceles triangle क्या होता है? ऐसा ट्रायंगल जिसकी दो साइड सेम होती हैं और थर्ड साइड उसकी डिफरेंट होती है। उस कंडीशन में एक फॉर्मूला मैंने यहाँ लिखा है जो आपको फॉर्मूला याद करना है। इस फॉर्मूला में जो साइड उसकी डिफरेंट है, जो सेम नहीं है, तो उसको हम फोर से डिवाइड करवाएंगे और हम मल्टीप्लाई करवाएंगे अंडर रूट में Four multiply by A square, जो साइड सेम थी वो ए है, जो डिफरेंट है वो बी है, A square minus B square. तो मैंने क्वेश्चन में वैल्यूज़ रखी है, बी की वैल्यू फोर और ए की वैल्यू थ्री। इस ट्रायंगल का एरिया कैसे निकलेगा? बी अपॉन फोर यानी four upon four under root four multiply by A का स्क्वायर, ए यहाँ है थ्री, थ्री का स्क्वायर माइनस बी, बी यहाँ है फोर, फोर का square. Four upon four cancel होकर वन बचेगा, अंडर रूट में फोर इंटू थ्री का स्क्वायर होता है नाइन माइनस फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन। फिर नेक्स्ट स्टेप में वन अंडर रूट से मल्टीप्लाई होगा, अंडर रूट की वैल्यू बचेगी फोर नाइन जा thirty six minus sixteen, thirty six minus sixteen होता है ट्वेंटी। आपका आंसर यहाँ निकल चुका है, under root twenty centimetre square उसका एरिया है। लेकिन यहाँ मैंने एक दूसरा मेथड भी आपको दिखाया है। दूसरा मेथड जो हमने पीछे किया था अंडर रूट की वैल्यूज़ को फैक्टराइज करके, ट्वेंटी को मैंने फैक्टराइज किया तो two multiply by two multiply five होता है। फिर जो पेयर बनता है उस पेयर को अंडर रूट के बाहर ले आता हूँ मैं, जैसे टू का पेयर बन गया तो टू को रूट के बाहर ले आया, जो वैल्यू जिनका पेयर नहीं बन पाया वो अंडर रूट के अंदर ही रह जाएंगी। तो यहाँ फाइनल आंसर क्या जाएगा, टू रूट फाइव। अब आपको यहाँ क्या समझना है कि रूट ट्वेंटी भी वही आंसर होता है जो टू रूट फाइव होता है, ये दोनों वैल्यू सेम होती हैं। नेक्स्ट हम ट्रायंगल देखें, area of an equilateral triangle. Equilateral triangle कौन सा ट्रायंगल होता है? ऐसा ट्रायंगल जिसकी तीनों साइड इक्वल होती हैं। मैंने यहाँ तीनों वैल्यूज़ को टू सेंटीमीटर रखा है, A is equal to two centimetre. तो इसका भी एक फॉर्मूला होता है, आपको फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है A square multiply by under root three upon four. आपको सिर्फ यहाँ ए की वैल्यू पुट करनी है। ए क्वेश्चन में था टू सेंटीमीटर, तो मैंने टू का स्क्वायर लिखा, two multiply by two, two square multiply by under root three upon four, और फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, फोर से फोर कैंसिल, बचेगा क्या वन, और one multiply by root three answer जाएगा रूट थ्री। यहाँ आपको एक और चीज़ ध्यान रखनी है कि जो अंडर रूट थ्री होता है उसका सॉल्यूशन सॉल्व करने के बाद वन पॉइंट सेवन थ्री वैल्यू आती है, वन पॉइंट सेवन थ्री। तो आपको ये वैल्यू याद रखनी है आगे के क्वेश्चंस के लिए भी, यानी आपको जब भी कभी रूट थ्री की वैल्यू आएगी तो क्या याद रखना है, root three is equal to one point seven three होता है। जैसे आपने पाई सीखा था, पाई इज इक्वल टू क्या होता है, थ्री पॉइंट वन फोर। ऐसे ही अंडर रूट टू की भी वैल्यू आपको याद रखनी पड़ेगी। अंडर रूट टू की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर वन। आपको पॉइंट के बाद दो ही डेसिमल तक, दो ही डिजिट तक याद रखना है, जैसे one point seven three, three point one four and one point four one. मैं तीनों को साथ में लिख दूँ तो आपको ईजी रहेगा हमेशा याद रखने के लिए। पाई की वैल्यू होती है three point one four, under root two की वैल्यू होती है one point four one and root three की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन थ्री। इन तीनों को याद रखना आपके इस चैप्टर में हो सकता है कहीं किसी क्वेश्चन में काम आए।